Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपकी किसी भी Exam में बैक आ जाती है या फिर आप किसी भी पेपर में Fail हो जाते हैं तो वो पेपर आप कब और कैसे दे सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे से कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके या Telegram पर पूछते हैं कि हमारी इस सब्जेक्ट में बैक आई है, कि हमारी इस सब्जेक्ट में बैक आई है तो हमारा इस सब्जेक्ट का जो पेपर है वो कब होगा, इसके लिए अलग से फ़ीस भरनी पड़ती है या अलग से कोई फॉर्म भरना पड़ता है, इसके लिए हमें क्या करना होगा, इसका पेपर कब होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपकी किसी भी Exam में बैक आती है या किसी भी Exam में आप Fail होते हैं तो आपको क्या करना है। तो IGNOU में जो पेपर है वो दो सेशन में होते हैं, एक आपका जून और एक आपका दिसंबर। तो अगर आपकी जून Exam में बैक आ जाती है तो वो पेपर आप दिसंबर में दे सकते हैं, या दिसंबर Exam में आपकी किसी भी पेपर में बैक आ जाती है तो आप उसका पेपर दोबारा से जून में दे सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपके अभी दिसंबर 2022 के Exam हुए हैं, तो दिसंबर 2022 के Exam में आपकी किसी भी पेपर में बैक आ गई है, तो उस पेपर में आप Fail हो गए या बैक आ गई है तो वो पेपर आप दोबारा अभी जून 2023 में दे सकते हैं, या चाहें तो आप दिसंबर 2023 में भी दे सकते हैं। या फिर आपकी पहले भी बैक आई हुई है जून 2022 के Exam में, अगर आपकी जून 2022 के Exam में बैक आई है, आपने दिसंबर 2022 में उसका पेपर नहीं दिया, जब भी आप अभी जून 2023 का Exam दे सकते हैं। यानी कि आपका पहले कोई भी सब्जेक्ट क्लियर नहीं हुआ है, उसमें बैक आई है, Fail हुए हों आप, तो आप उस सब्जेक्ट का अभी जून 2023 Exam में पेपर दे सकते हैं, या फिर दिसंबर 2023 में भी अपना Exam दे सकते हैं। इसके लिए सिंपली आपको क्या करना है, अभी आपके Exam फॉर्म रिलीज होंगे। इसके लिए आपको सिंपली यहाँ पर क्या करना है, आपको रजिस्टर ऑनलाइन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको टर्म एंड Exam पे जाना है। आपको इस पोर्टल में क्या होगा, अभी ये जो पोर्टल है ये ओपन नहीं है क्योंकि अभी आपके Exam फॉर्म नहीं आए। यहाँ पर आपको टर्म एंड Exam पे जब क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पर आपका Exam फॉर्म ओपन हो जाएगा, वहीं से आपकी Exam की फ़ीस जाती है। आपका कोई फ्रेश पेपर हो या बैक का Fail का पेपर, वहीं से दोनों चीज़ें फिल होती हैं। आपकी जो Exam फ़ीस है वो दोबारा से फिल होती है। Then आप जिस भी पेपर में Fail हुए हैं या बैक आई है, आप उसका पेपर दोबारा से दे सकते हैं। तो दोस्तों I hope आपको समझ आ गया होगा। अगर आपकी किसी भी Exam में बैक आ जाती है अभी या पहले आपकी बैक आई है किसी भी पेपर में, तो आप अभी जून 2023 में उसका Exam दे सकते हैं, जिसके लिए अभी आपके मार्च अप्रैल में Exam फॉर्म रिलीज़ होंगे। आपके जो Exam फॉर्म होते हैं वो अलग-अलग नहीं होते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं कि बैक पेपर का कोई अलग से फॉर्म होता है, तो बैक पेपर का कोई अलग से फॉर्म नहीं होता है। जो आपका Exam फॉर्म होता है फ्रेश पेपर का, वही आप उसी में ही अपना बैक पेपर का भी Exam फिल करते हैं, वही आपको वहीं से फिल करनी है। आपकी जो भी बैक पेपर की फ़ीस होगी, then आप अपना Exam दे सकते हैं। अगर आप जून 2023 में Exam नहीं देना चाहते हैं तो आप दिसंबर 2023 में भी Exam दे सकते हैं। यानी कि जब भी आपके एडमिशन की वैलिडिटी जब तक है, आप जब तक आराम से अपना Exam क्लियर कर सकते हैं। और इसके साथ साथ स्टूडेंट्स का एक और डाउट रहता है कि अगर हमारी किसी भी Exam में बैक आ गई है तो क्या हमें उसका दोबारा से असाइनमेंट सबमिट करना होगा, क्योंकि उस सब्जेक्ट का आपने असाइनमेंट पहले से सबमिट किया हुआ है, तो क्या आप दोबारा से असाइनमेंट सबमिट करना है क्योंकि आपकी उस Exam में बैक आ गई है, तो आपको उस सब्जेक्ट का दोबारा से असाइनमेंट सबमिट नहीं करना है। किसी भी, किसी भी पेपर में आपकी बैक आ गई है, उसका आपका असाइनमेंट पहले से सबमिट है, उसके मार्क्स लग चुके हैं, अब आपको दोबारा से असाइनमेंट सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है। तो, तो दोस्तों I hope आपको वीडियो समझ आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।